अगली राशी लेंगे जो है सिंग राशी से अगर आप जुड़े हैं तो पहले आप तक पहुचा दें आपका राशी फहले आने के दिन भर आज आप कैसा गुजारेंगे क्या आपको करना है और किस चीज से बचना है इसके अलाव आपको बताएंगे कि आपको कौम सी माला सिंग राशी वालों को जल्दी बाजी नहीं करनी है और धन का लाव निश्चित रूप से आज होने का योग बनता है इनका शुम रंग है क्रीम और भाग है अठावन प्रतिश है पंडी जी क्या करें सिंग राशी से जुड़े हुए लोगों को रक्त चंदन लाल चंदन की माला पहननी चाहिए इससे उनकी प्रतिवा भी पढ़ेगी और शत्रूं का विनाश होगा वो आगे बढ़ते रहेंगे जी अगली राशी ये कन्या राशी कन्या राशी से अगर आप जुड़े हैं तो फिर आप जाल लीजीगा कि आपके दिन भर का हाल आज कैसा रहेगा कन्या राशी वालों को पिता से सहयोग मिलेगा या बड़ो से सहयोग मिलेगा परिछा में सफलता निश्चित मिलेगी शुब रंग आज का केसरिया होगा और आपका भाग्य है 71 प्रत्षट पंडीजी कण्या राशी वाले लोगों को आप क्या सलाह देंगे? कण्या राशी वालों के लिए हम कहेंगे कि तुल्सी की माला पैने से इनको धन का लाव होगा आज एक ओर कॉलर है हमारे साथ रजनी है दिली से जी, 5-11-1978, दिन में साड़े ग्यारा का जन्वी, जी सवाल रखे रजनी आप अपना, पंजी जी मेरको परिशानी चल रही है, आज़ पास के लोग कुछ सरकारी माध्यम से मेरको परिशान करने की कोछिश कर रहे हैं, तो उनके मतलब उनका शत्रों का नाश हो, उसके लिए मुझे कोई उपाय बताईए और ये भी बताईए क्या उसमें मेरी विजय होगी की नहीं होगी, आप समझ लिए बहन जी कि आपकी कुणली धनुराशी की बन रही है, और इस समय आपकी कुणली में मंगल की दशा चल रही है, जुलाई 2016 तक, आपके शत्रों का नाश तो ज करें, हर शनिवार को हनुमान मंदिर में जाए, हनुमान चैलिशा का पाठ करें, मिश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, इंदरनाथ है, एक कॉलर हमारे साथ जैपूर से, इंदरनाथ जी आपका स्वागत है, सवाल रखिया, आप, मैं आपूर से बोल रहा हूं, मैं पहले आप बताईये, हाँ, 23 मार्ट मुनिस एक सच, चार बच कर चावालेस मिर्ट सुबह में, जी आप अपना सवाल रखिये, मेरा सवाल यह है, कि मेरा अभी जो सर्विस में हूं, मेरे कोई ग्रोथ नहीं दिख रहा है, और मैं पोशिष रजाओ की कोई मेरा चोटा म मिर्शब रासी के हिसाब से अगर आपकी कुल्ली हम देखते हैं तो इस समय शनी की महादिशा चल रही है, आप इंटीरियर के काम में जरूर सफल होंगे, लेकिन यहाँ पर इंटीरियर का सलाह देने का कारे आप करें, आपकी कुल्ली के हिसाब से मैं आपको यही सलाह दू और फिलाल इसी के साथ वाकत एक और छोड़ी से ब्रेक का हुआ है, कल आज और कल में ब्रेक के बाद लोटेंगे, बारी आएगी तुलार व्रिशिक राशी से जुड़ेवे लोगों की आपको भी हम बताएंगे कि आपका राशी फल क्या है और साथ-साथ आपको कौन सी मा परणादाएक है और पौरानिक है, शिक्षा प्रद है, लेकिन आगे बाद तुलाराशी की तुलाराशी वाले लोगों को बता दें कि आपका राशी फल आज कहता है तुला राशी वाले लोगों व्यक्तितों में निखार आएगा परिक्षा में सफलता प्राप्त होगी आपके लिए सुब रंग है सफेद और आपका भाग्य है 89% लेकिन क्या करना होगा पंडीजी माला का विश्य अगर हम तुला राशी वाले लोगों के लिए स्फटिक की माला धारन करनी बहुत अच्छी रहेगी ये धारन करने से इन्हें समृध्धी प्राप्ति होगी और लक्ष्मी की कृपा उन पर बनी रहेगी और आगे बढ़ेंगे व्रिश्यक राशी की बात करेंगे आपकी राशी अगर व्रिश्यक है तो अब ध्यान से सुनिएगा पंडीजी आपको क्या बता रहे हैं आपके राशी फल में व्रिश्चिक राशी के लिए प्रेम में सफलता का दिन है चिंता से मुक्ती मिलेगी आपके लिए शुभरंग है पीला और आपका भागय है 79% पणीजी चिंता से मुक्ती जरूर मिल रही है लेकिन बाकी और कश्टों से भी मुक्ती मिल जाए इसके लिए माला एने कौनसी धारन करनी करनी चाहिए व्रिश्चिक राशी के लिए लाल चंदन की माला एकदम बढ़िया होगी दरशित पर कश्टों के हम बात कर रहे हैं साथ साथ आपके फोन कॉल्स लेते चले जा रहे हैं लेकिन अब बारी है एक बेहत अचूक और बेहत सठीक उपाए की उपाए आज कल में तो जान लें कौन सा उपाए लेकर आएं पन्दीजी उपाए आज कल में हम सब के लिए उपाए आज कल में हम आपको बताना चाहते हैं पती पत्नी के संबंध कैसे मधूर रहें ये बड़ा ही पवित्र संबंध है अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रेम बढ़े और परिवार में भी प्रेम बढ़ता रहे तो आप गुलाब जल में सफेज चंदन को पीस कर उसका तिलक करना शुरू करें इससे शुक्र बल्वान होगा और शुक्र दामपत्य जीवन का कारक है मधूरता का कारक है प्रेम का कारक है प्रेम बढ़ेगा अवश्य सफलता मिलेगी बढ़िया रहेगा और इसी के साथ एक कॉलर हमारे साथ जुड़ी है रेखा है राइपूर से उनका सवाल ले ले रेखा जी स्वागत है आपका बताईए अपना सवाल सुन रहे हैं आपकी आवाज सवाल रखे हैं जी मुझे मेरे पती के बारे में पूछना है जी उनकी त्रुम पर ते अच्रा तीन उनीस सो च्याट्र जी जन्मसा में बताईए अगा साम 4 से 5 के बीच में जी जन्मसा में एक बार बता दीजिए रेखा जी आपकी जी सवाल रखे हैं आपक्या जानना चाहती है जी उनकी सरकारी नौकरी के बारे में ये कहें कि इनकी कुणली में सूर्य बहुत अच्छा है इस समय तुला राशी है और इस समय शनी की महादशा चल रही है मैं तो ये कहूंगा कि ये लगातार सूर्य पूजा शुरू करें हर दिन नित्य स्नान के बाद ये सूरी को अरग दें सूरी की पूजा करें योग बहुत अच्छे बनेंगे मुझे पूरा विश्वास है सरकारी नौकरी के लिए इनको थोड़ा प्रयात्म करना पड़ेगा लेकिन एक से सवा साल के अंदर इनको सरकारी नौकरी जरूर रश्मी है कॉलर हमारे साथ दिली से जी रश्मी स्वागत है आपका आप भी बताईए अपना सवाल हलो पंदी जी मेरा नाम रश्मी है और मेंडी डेट वबर्थ है दो अबस नाइंटीनेटीफाइफ जी पांच बजे का जनम है जी सुबा में शाम में नहीं मैं सुबा ज जी सवाल रखिए मैं मुझे ये पूछना था कि एक तो मेरे हाथ में पैसा नहीं रूपता आज मैं मैं शादी रपता होगी जी आपका धन संचुत हो पाए और आपका विवाह शिग्र हो पंदी जी ने कल्कुलेट किया है जी बंदी जी इनकी कुली में मकर राशी बनती ह और इस समय इनकी गुरू की महादशा चल रही है जब तक विवाह की बात करें तो विवाह के योग इनके करीब 2-3 साल बात बनते हैं अभी तुरंत में कोई विवाह का योग नहीं बनता है इस समय इनको कैरियर पर ध्यान देना चाहिए इनकी कुली में धन जो संचे नहीं हो रहा है इसका कारण यह है कि यह वाद विवाद में ज़्यादा पड़ जाती है थोड़ा सा सलाह लें और कम बोलें कोशिश करें कि कम बोलके काम चलता हो तो चलाएं आपकी कुली में शनी की प्रार्थना करनी बहुत जरूरी है आप शनीवार को मंदीर जरूर जाएं का खाले तिल और गुड का लड्डू बनाएं और गाय को खिलाएं हर शनिवार को धन बढ़ने लगेगा पैसा बढ़ने लगे आपके पास जरूरी है घरी और सयम बनाए रखे धैरिय और सयम सनी का पहला सूत्र है जी तो धैरिय और सयम आप जरूर बनाए रखे धनसंचित होगा और आपके विवाह की जुशन का आपके मन में है वो भी जरूर समाधान अपना ढून पाएगी फिलाल हम एक छोड़ा सब्रेक ले रहें कल आज और कल में लेकिन जा क्या है फिलाल बात करेंगे धनुराशी के राशी फल्की आप तक पहुंचाएंगे पंडिजी की धनुराशी वाले लोगों का देनाच कैसे नुसरेगी धनुराशी वालों के मन में उल्लास रहेगा नए काम बनेंगे शुबरंग इनका पिला है और आज इनका भाग्य है 77 प्रतिशत पंडिजी धनुराशी जितने लोग जुड़े हैं उनको हल्दी की माला पहननी चाहिए हल्दी की माला पहनने से इनको विद्या की प्राप्ति होगी नई नई जानकारिया मिलेगी और अपने आप प्रगती मिलती रहेगी हल्दी की माला हल्दी की गांट वाली माला धारं करें चोटे चोटे उसके टुकडे बना सकते हैं और उसमें मिलते हैं अगली राशी होगी मकर राशी, मकर राशी से जोड़े हुए लोगों को भी बता दें कि आज आपका दिन कैसा गुसरेगा मकर राशी वालों को मित्रों से बड़ी मदद मिलेगी, अचानक धनलाब होगा और शुमरंग इनका हरा है मकर राशी वालों को कमल गटे की माला धारन करनी चाहिए, इसे धारन करने से सफलता मिलने लगती है और जहां भी कुछ रुकावट होगी वो निकलने लगती है तो यह है आप सब के लिए उपाए कि आपको क्या करना है फिलहाल हमारे साथ एक कॉलर हैं, कंचन हैं दिल्ली से, जी कंचन स्वागत है आपका सवाल रखिये पंडी जी नमस्कार नमस्कार कंचन जी मेरी देटों मर्था अठारा एक बापत अठारा जी इक बार जन्म समय फिर से बता दीजे कंचन जी पंडी जी आप सवाल रखिये पंडी जी मैं अपने सास्त को लगे बहुत परिशान हूं मेरे हाथ केरों कमर में बहुत ज़्यादा दर्व रहता है और बहुत मैंने इलाज करा लिया लेकिन दवाएं काम नहीं कर दीजी बहुत ज़्यादा परिशान हूं जी कंचन जी आपकी कुणली में दर्शा चल रही है शुक्र की मैं आपको यह सला दूंगा कि आप कुछ आयरुवेदिक चीजों का भी प्रयोग करें किसी अच्छे योगा टीचर से मिलें और योगासन का अभ्यास करें साथ ही साथ मेरे हिसाथ से मंगल की पुझा करनी आपके लिए बहुत आवश्यक होगी आप हर मंगलवार को गनेश मंदिर में जाएं और गनेशी के लिए गुड का दान करें या गुड का प्रसाद लगाएं या गाय को थोड़ा गुड खिलाएं अगर आप ऐसना करती हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि 6 महिने में आपको स्वास्थलाब होने लगेगा जी एक छोटा सा ब्रेक हम यहाँ पर फिर से ले रहे हैं लेकिन कहीं मत आप जाएएगा क्योंकि भविश्यवाणी अभी बाकी है आज की भविश्यवाणी आप तक पहुंचाएंगे लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले आपको जरूर बता दें कि आज राद 12 बजे आपका लाजर कल में कौन से विश्यवाणी पर चरचा देख पाएंगे फिलाल एक छोटा सब रेक हम जाई जोटा है खास विश्यवाणी आपके लिए हम लेकर आए हैं कौन सी माला आपको गले में धारन करनी है जो माला आपके लिए शुब फल दाई हो जो माला आपके लिए लाबकारी हो फिलाल हम बात करेंगे कुम्भ राशी से जुड़े होए लोगों की उसके बाद बारी आएगी मीन राशी की भी पहले कुम्भ राशी का राशी फलाब तक पहुंचा दें पंडिजी के मात्वन से कुम्भ राशी वालों को अधिकारियों से बहुत मदद मिलेगी और आज यात्रा से भी फायदा होगा इनका शुबरंग काला है और इनका भाग्य है 67% पंडिजी कुम्भ राशी वाले लोगों को आप कौन सी माला धारन करने की सला देंगे अगर ये लोग की माला धारन करते हैं तो इनको शत्रूँ पर विजय प्राप्त होगी और विरोधी इनके दूर चले जाएंगे और अब बात करेंगे मीन राशी से जुड़े हुए लोगों की मीन राशी वाले लोगों को भी बता दें कि आज आपका दिन कैसी पुस्वेगा मीन राशी वालों के लिए सिक्षा में बहुत बढ़िया दिन है सिच्छा में सफलता मिलेगी सेहत पर थोड़ा ध्यान रखना है इनका शुबरंग है हरा और भागय है 69% और मीन राशी वाले लोगों के लिए कौन सी माला बंडीजी? मीन राशी वालों को भी हल्दी की माला धान करनी चाहिए और ये माला धान करने से इने भी समृद्धी और प्रगती मिलेगी जी और फिलाल कारेक्रम में बार ही है आज की भविश्यवानी जान लेने की कौन सी खास राशी के बारे में पंड़िजी आप तक भविश्यवानी पहुचाएंगे ये भी देख लेगे वर्षब रासी के लिए आज विशेश बात है इनको आज लाब का योग है बहुत पहले से चल रहे कोई मुकदमे होंगे उसमें भी समाप्ति आ सकती है उसका भी समाधान आ सकता है थोड़ा सा स्वास्त पर ध्यान रखना है ठंडी लग सकती है सरदी जुखाम हो सकती है और फिलाल इसी के साथ कल आज और कल में आज के लिए इतना ही आपसे विदा चाहेंगे पंडी चीब बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप हमारे साथ स्टुडियो में बनी रहे और दर्चकों के तमाम सवालों का आपने जवाब दिया तक लाज और गल में इतना ही आपस इजास्थ चाहेंगे नमस्कार लेकिन एक छोड़ से ब्रेक के बाद यानि कि ठीक